नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों SSC GD की परीक्षा के लिए लगातार जो प्रैक्टिस सेट की सीरीज में चला रहा हूँ, उसका जो सेट नंबर 18 है उसको यहाँ पे हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो जीके जीएस का यह जो प्रैक्टिस सेट है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। SSC GD की परीक्षा काफ़ी नज़दीक है। अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए आपको डेली बेसिस पर इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते रहना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, लिंगराज मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? लिंगराज मंदिर का निर्माण किसने करवाया था आपसे पूछा जा रहा है। तो आप याद रख सकते हैं लिंगराज मंदिर का जो निर्माण है इसमें से ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया। आपके पास तीनों जो ऑप्शन दिए गए हैं ये गलत दिए गए हैं, तो इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर हो जाए हो जाएगा। तो अब इस मंदिर का निर्माण करवाया किसने था ये प्रश्न उठता है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, ययाति केसरी। ययाति केसरी के द्वारा जो है इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था। और यह मंदिर कहाँ पर बनवाया गया था? तो भुवनेश्वर में। कहाँ पर? तो भुवनेश्वर में जो है यह मंदिर बनवाया गया था ययाति केसरी के द्वारा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। लिंगराज मंदिर का जो निर्माण है भुवनेश्वर, कहाँ पे मिलेगा आपको? उड़ीसा में मिलेगा भुवनेश्वर। और इसी जगह पर लिंगराज मंदिर का जो निर्माण है ययाति केसरी के द्वारा कराया गया था। अगला प्रश्न आपके सामने है, पार्थिव ग्रह कौन कौन से हैं आपसे पूछा जा रहा है। पार्थिव ग्रह या आप इंग्लिश में इसको बोल बोल सकते हैं टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल प्लेनेट, यानी कि पार्थिव ग्रह या इंग्लिश में आप कह सकते हैं इसको टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कौन कौन से होते हैं आपसे पूछा जा रहा है। तो आप याद रखिएगा टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कौन कौन से आपके होते हैं, यानी कि पार्थिव ग्रह आपके चार होते हैं, ये बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। आप याद रखिएगा बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये चार ग्रह आपके पार्थिव ग्रह कहे जाते हैं या टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कहे जाते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। बाकी के जो चार अन्य ग्रह हैं बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये चार ग्रह जोबियन ग्रह कहते हैं। जोबियन ग्रह को भी आपको याद रखना है। अगर जोबियन प्लेनेट आपसे पूछ ले कि जोबियन प्लेनेट कौन कौन से होते हैं तो चार आपको याद रखने हैं, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये चार आपके जोबियन ग्रह होते हैं। वहीं टेरेस्ट्रियल टेरेस्ट्रियल प्लेनेट या पार्थिव ग्रह आपके होते हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न आपके सामने है, देश के प्रत्येक जिले में कितने प्रकार के न्यायालय कार्यरत हैं आपसे पूछा जा रहा है। देश के प्रत्येक जिले में कितने प्रकार के न्यायालय कार्यरत हैं?
तो देश के प्रत्येक जिले में कितने प्रकार के न्यायालय कार्यरत हैं? तो तीन प्रकार के, आप याद रखिएगा, प्रत्येक जिले में तीन प्रकार के न्यायालय कार्य करते हैं वर्तमान में। एक हो गया सिविल कोर्ट, दूसरा हो गया क्रिमिनल कोर्ट और तीसरा हो गया आपका रेवेन्यू कोर्ट। हिंदी में एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, पहला आपका हो गया दीवानी कोर्ट। दीवानी कोर्ट को हम क्या कहते हैं? सिविल कोर्ट कहते हैं, ये आपका हो गया। इसके बाद दूसरा क्या हो गया? <clears throat> फौजदारी। फौजदारी का मतलब क्या होता है? क्रिमिनल कोर्ट हो जाएगा। फौजदारी से मतलब आपका क्रिमिनल कोर्ट से हो जाएगा। तीसरा आपका हो गया राजस्व, भू राजस्व न्यायालय यानी कि रेवेन्यू कोर्ट। तो ये तीन प्रकार के कोर्ट जो है वर्तमान में कार्यरत हैं प्रत्येक जिले में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, <clears throat> तिरपनवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जो है किसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था? तो यह जो संशोधन था आपका 1986 में किया गया था तथा इसके तहत जो है मिजोरम राज्य को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो ऑप्शन जो आपका यहाँ पे दिया गया है ए वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, मिजोरम राज्य को इसके तहत पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो ऑप्शन ए आपका हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कार्य विटामिन का नहीं है। इसमें से चार कार्य दिए गए हैं विटामिन के, जिनमें से एक की आपको पहचान करनी है कि विटामिन का कौन सा कार्य नहीं है। तो इसमें से विटामिन का कौन सा कार्य नहीं है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर आपका क्या होने वाला है, यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, कार्य शक्ति की आपूर्ति। जो है विटामिन क्या कार्य नहीं करता है, तो कार्य शक्ति की आपूर्ति करना विटामिन का कार्य नहीं होता है। बाकी तीनों जो ऊपर के कार्य दिए गए हैं ये आपके विटामिन के कार्य होते हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है, कार्य शक्ति की आपूर्ति का जो कार्य है विटामिन के द्वारा नहीं किया जाता है। पौधे के सभी भागों में पानी तथा खनिज लवण किसके द्वारा पहुंचाया जाता है? तो जाइलम, जाइलम के माध्यम से जो है पौधों के सभी भागों में पानी और खनिज लवण जो है पहुंचाया जाता है। तो जाइलम आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सोवियत संघ जो है कितने नए देशों में विभक्त हो गया था, बट गया था, आपको बताना है। सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था यह कितने देशों में हुआ था, आपसे पूछा जा रहा है। तो आप याद रखिएगा, पहले चीज़ तो आप याद रखिएगा सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। वर्ष, सोवियत संघ का जो विघटन है किस वर्ष में हुआ था, आपको कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना है। जब सोवियत संघ बटा था तो टोटल पंद्रह देशों में यह विभक्त हो गया था, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। पंद्रह देशों में यह सोवियत संघ विभक्त हो गया था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। पंद्रह देश आपके लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इनको आप याद मत रखिएगा, बस इतना आप याद रखिएगा कि सोवियत संघ जो विभक्त हुआ था ये पंद्रह देशों में विभक्त हुआ था, तो ये आप याद रखिएगा। वर्तमान का जो रसिया है, वर्तमान का जो रूस है, इसी को हम पूर्व में यूएसएसआर के नाम से यानी कि पूर्व सोवियत संघ के नाम से भी जानते थे, तो आप इसे याद रख सकते हैं। किस वर्ष में सोवियत संघ विभाजित हुआ था, विघटित हुआ था, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। निम्नलिखित में से कौन स्तनधारी जीव नहीं है? इसमें से कौन सा स्तनधारी नहीं है? तो इन चार ऑप्शंस में से स्तनधारी कौन सा नहीं है? तो आप याद देखिएगा मगरमच्छ, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। मगरमच्छ जो है सरीसृप की श्रेणी में आता है, रेप्टाइल की श्रेणी में आता है, तो आप इसे याद देखिएगा यह स्तनधारी नहीं होता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, <clears throat> कंप्यूटर में जो रैम होता है यह किस प्रकार क्या होता है? नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता है रैम, या वोलेटाइल तथा नॉन वोलेटाइल दोनों मेमोरी होता है, या सिर्फ वोलेटाइल मेमोरी होता है? किस प्रकार की मेमोरी रैम होता है आपसे पूछा जा रहा है। तो आप याद रखिएगा रैम, सबसे पहले इसका पूरा नाम आप याद रखिए। रैम का पूरा नाम क्या होता है? रैम का पूरा नाम होता है random access memory. Random access memory जो है रैम का पूरा नाम होता है। तो पहली चीज़ आपको कंफर्म हो गई। फिर इसके बाद रैम जो है किस प्रकार का मेमोरी होता है, तो ये यह एक अस्थायी टेम्पोररी मेमोरी होता है। आप याद देखिएगा यह एक अस्थायी यानी कि टेम्पोरेरी मेमोरी होता है, यानी कि इसको हम वोलाटाइल मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। वोलाटाइल मेमोरी के नाम से भी जो है इसको जाना जाता है। किसको? तो रैम को। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, रैम जो है किस प्रकार की मेमोरी होती है, तो रैम जो है यह एक वोलाटाइल प्रकार की यानी कि अस्थायी प्रकार की मेमोरी होती है। तो आप इसे याद रखिएगा। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो आपका सी वाला दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। तथा इसमें यह अब अस्थायी किस प्रकार से होता है, तो यह अस्थायी इस प्रकार से होता है कि जब इसमें डेटा तभी तक संग्रहित रहता है जब तक कंप्यूटर चलता रहता है। लाइट अगर अचानक से चली जाती है तो ये डेटा है आपका गायब हो जाता है। तो इस प्रकार से इसको हम अस्थायी मेमोरी यानी कि वोलाटाइल मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। तो वहीं इसका ठीक उल्टा जो आपका रोम होता है, जिसको हम बोलते हैं रीड ओनली मेमोरी रोम, जो रोम आपका होता है जिसको हम रीड ओनली मेमोरी कहते हैं, यह आपका किस प्रकार का होता है, तो यह आपका नॉन वोलाटाइल मेमोरी होता है। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, उदयगिरी के पत्थर काट कर निर्मित गुफाएं किस राज्य में हैं? यानी कि किस राज्य में जो है उदयगिरी के पत्थर काट कर गुफाएं बनाई गई हैं? तो आप याद रखिएगा उड़ीसा में। उड़ीसा में जो है उदयगिरी के पत्थर काटकर गुफाएं निर्मित की गई। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? आपका उड़ीसा, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, और मुगल प्रशासन में जो विराजत शब्द था इसका अर्थ क्या होता था, मीनिंग मतलब विराजत का अर्थ, विराजत का मीनिंग पूछा गया है कि क्या होता था। तो विराजत का मतलब होता था काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। आप याद रखिएगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स यानी कि मंत्री परिषद से संबंधित आपका विराजत, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, मंत्री परिषद। तथा राजा को सलाह देने के लिए जो मंत्री परिषद होती थी उसी को विराजत के नाम से जाना जाता था। दुधवा नेशनल पार्क के बारे में यहाँ पे पूछा गया कि दुधवा नेशनल पार्क की लोकेशन कहाँ पर है। तो दुधवा नेशनल पार्क की लोकेशन आपको मिलेगी उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी डिस्ट्रिक्ट में। तो आप याद देखिएगा उत्तर प्रदेश का जो लखीमपुर का जिला है, लखीमपुर खीरी का जो डिस्ट्रिक्ट है, जो जिला है, वहीं पे आपको यह नेशनल पार्क मिलेगा, दुधवा नेशनल पार्क। तो इसके बारे में आपको याद रखना है तथा यह प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत भी इसको सम्मिलित किया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्याज किसका परिवर्तित रूप है? प्याज जो है किसका परिवर्तित रूप है? तो आप याद देखिएगा तने का यह परिवर्तित रूप है किसका, तो तने का, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, तने का जो है परिवर्तित रूप है प्याज। निम्नलिखित में से कौन सा किसी ऐसे पौधे का उदाहरण है जो बीज तो लाते हैं पर फल नहीं देते? आपको बताना है इसमें से कौन सा ऐसे पौधे का उदाहरण है जो बीज तो लाते हैं परंतु फल नहीं देते। तो आप याद रखिएगा चीड़ के जो वृक्ष होते हैं, चीड़ के वृक्ष, जो चीड़ के वृक्ष होते हैं ये बीज तो होते हैं परंतु जो है ये फल नहीं देते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, आप याद देखिए ये फल नहीं बनते हैं, यानी कि ये बीज होते हैं परंतु ये फल नहीं बन पाते यार। तो इसके बारे में आपको याद रखना है चीड़ के जो वृक्ष होते हैं, चीड़ के जो पेड़ होते हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना होता है जो चीड़ का वृक्ष होता है, चीड़ जो है अनावृत बीजी पौधे का भी उदाहरण है। आप याद देखिएगा चीड़ जो है अनावृत बीजी पौधे का उदाहरण है तथा यह फल का निर्माण नहीं करते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है तथा इन पौधों में अंडाशय नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान किस आर्टिकल में रखा गया है और किस आर्टिकल के तहत जो है राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, आपको बताना है। तो आर्टिकल 155, आप याद देखिएगा आर्टिकल 155 के तहत जो है राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। तो आर्टिकल 155 यानी कि अनुच्छेद 155 के तहत जो है राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। तो ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी वाला दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा राज्यपाल की नियुक्ति करता कौन है? तो राज्यपाल की जो नियुक्ति है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आप याद देखिएगा राष्ट्रपति के द्वारा जो है राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा जो अनुच्छेद है वह सही सुमेलित नहीं है। ये सभी आपके फंडामेंटल राइट्स के यानी कि मौलिक अधिकार के अनुच्छेद दिए गए हैं। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा अनुच्छेद गलत, मतलब कौन सा अनुच्छेद जो है गलत मतलब सही सुमेलित है।
तो आइए देख लेते हैं समता का अधिकार किस अनुच्छेद से लेकर किस अनुच्छेद तक है। तो आप याद देखिएगा जो समानता का अधिकार है, जो समता का अधिकार है वो आर्टिकल 14 से लेकर 18 के मध्य है। तो पहला वाला तो आपका बिल्कुल सही दिया गया है समता का अधिकार। वहीं जो स्वतंत्रता का अधिकार है या आर्टिकल आपके कहाँ से लेके कहाँ तक है, तो आर्टिकल 19 से लेके आर्टिकल 22 तक। तो यहाँ पे गलत दिया गया आपका 19 से 21 दिया गया है, तो सेकंड वाला आपका गलत है। 19 से 21 नहीं बल्कि 19 से जो है आपका 22 तक है स्वतंत्रता का अधिकार। वहीं शोषण के विरुद्ध अधिकार भी आपका यहाँ पे गलत दिया गया है। शोषण के विरुद्ध अधिकार आपका क्या हो जाएगा, आपका 23-24 में आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया है। वहीं सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार भी यहाँ पे गलत दिया गया है, यहाँ पे 28 से 30 दिया गया है जो कि बिल्कुल ही गलत है। सांस्कृतिक और शैक्षिक यानी कि शिक्षा संबंधी जो अधिकार है आर्टिकल 29 और 30 में दिया गया। आर्टिकल 29 व 30 में जो है सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार दिए गए हैं। तो इसके बारे में आप याद रखना है। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सुमेलित था। समता का जो अधिकार है, जो राइट टू इक्वलिटी है, जो समता का अधिकार है, यह आर्टिकल 14 से लेके आर्टिकल 18 तक आपको देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता है? इसमें से कौन से ऐसे आर्टिकल हैं, कौन से ऐसे उद्देश्य हैं जो राष्ट्रीय आपातकाल यानी कि नेशनल इमरजेंसी के दौरान निलंबित नहीं किए जा सकते हैं? काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आपको याद रखना है आर्टिकल 20 और 21। आप याद रखिएगा आर्टिकल 20 और 21 जो है ये आपके नेशनल इमरजेंसी के दौरान जो है निलंबित नहीं किए किए जा सकते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है आर्टिकल 20 और 21 जो है ये नेशनल इमरजेंसी के दौरान निलंबित नहीं किए जा सकते हैं। तो आप याद रखिएगा। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो आपका डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। तो आपको बताना है कि आर्टिकल 20 में क्या प्रावधान है, आर्टिकल 21 में क्या प्रावधान किए गए हैं। तो ये चीज़ आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है। ये आपका होमवर्क है। ये सारी चीज़ें जो मैं आपसे एडिशनल पूछता हूँ उनका आपको जवाब देना चाहिए, क्योंकि जो भी चीज़ें मैं एडिशनल आपसे पूछता हूँ ये एग्जाम ओरिएंटेड होती हैं और एग्जाम में कई बार पूछी गई होती हैं। तो जो भी एडिशनल चीज़ें मैं आपसे एक्स्ट्रा पूछा करूँ उनका आप जवाब देने की कोशिश ज़रूर किया कीजिए। इसके बाद अगला प्रश्न क्या दिया गया है, किसी छोटे दर्पण की सहायता से, किस छोटे दर्पण की सहायता से ऊंचे भवन या पेड़ की पूर्ण लंबाई का प्रतिबिंब देखा जा सकता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। किस छोटे दर्पण की सहायता से ऊंचे भवन या पेड़ की पूर्ण लंबाई का प्रतिबिंब देखा जा सकता है? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, उत्तल दर्पण की सहायता से। किसके सहायता से? तो उत्तल दर्पण की सहायता से। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, महात्मा गांधी के द्वारा कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता करी गई थी, किस वर्ष में करी गई थी? आपसे पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी ने किस वर्ष में कांग्रेस के सेशन की अध्यक्षता करी थी।
तो आप याद देखिएगा, एकमात्र कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1924 में, कहाँ पर? तो बेलगाम में, बेलगाम। तो यह एकमात्र कांग्रेस का अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता करी गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, 1924 का बेलगाम अधिवेशन। Poverty and un British rule in India, इस पुस्तक के लेखक कौन है आपसे पूछा जा रहा है। तो poverty and un British rule in India, इस पुस्तक के लेखक कौन है? Dada Bhai Naoroji, grand old man of India, जिन्हें हम कहते हैं grand old man of India के नाम से जो जाने जाते हैं दादा भाई नौरोजी, इन्हीं के द्वारा यह फेमस पुस्तक लिखी गई थी poverty and un British rule in India. तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। अ, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि किस वायसराय के शासनकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर उपाधियां प्रदान करना शुरू किया गया था? वह कौन सा वायसराय था जिसके शासनकाल से भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर ये दो प्रकार की उपाधियां देनी शुरू की गई थी? तो किसके शासनकाल में ये उपाधियां शुरू की गई थी? तो लीटन के शासनकाल में। किसके? तो लीटन के शासनकाल में ये उपाधियां शुरू की गई थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, लीटन, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। लीटन कब से लेके कब तक वायसराय रहता? तो 1876 से 80 तक, 1876 से लेके 1880 तक जो है लीटन वायसराय रहता है। और इसी के शासनकाल में आप याद देखिएगा, इसी के लीटन के ही शासनकाल में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू किया गया था। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, वर्नाकुलर जो प्रेस एक्ट था, यानी कि जो देसी भाषाओं पर प्रतिबंध लगाने वाला, अ, प्रेस, अ, मतलब एक्ट था, वह जिसको हम वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के नाम से जानते हैं, इसके माध्यम से जो देसी भाषाओं के अखबार थे उन पर बहुत ज़्यादा प्रतिबंध लगाया गया था इस एक्ट के माध्यम से। तो यह जो एक्ट था जिसको हम वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कहते हैं, यह 1878 में लाया गया था इसी लीटन के शासनकाल में। तथा लीटन के शासनकाल में ही भारतीय शस्त्र अधिनियम भी पारित किया गया था, तो ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। तथा लीटन के शासनकाल में ही सिविल सेवा में प्रवेश की जो उम्र थी 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी गई थी। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है कि सिविल सेवा में प्रवेश की जो उम्र थी 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी गई थी लीटन के ही शासनकाल में। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। तथा पहला जो दिल्ली दरबार था 1977 वाला, पहला जो दिल्ली दरबार था जो उन्नीस सौ अठारह सॉरी अठारह सौ सतहत्तर में जो पहला दिल्ली दरबार लगा था, यह इसी के शासनकाल में आयोजित किया गया था। पहला दिल्ली दरबार लीटन के शासनकाल में ही 1877 में लगा था। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अभिनव भारत, अ, का संबंध किससे है? अभिनव भारत संस्था जो है किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो वी डी सावरकर, यहाँ पे थोड़ा सा आंसर हाईलाइट नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए वाला आपका बिल्कुल सही है, वी डी सावरकर। आप याद कर लीजिएगा, वी डी सावरकर का संबंध किससे हो जाएगा? तो अभिनव भारत से संबंधित है आपके वी डी सावरकर। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, एग्जाम में आपसे डायरेक्टली इसके बारे में पूछा जा सकता है, तो आप याद रखिएगा वी डी सावरकर से संबंधित है अभिनव भारत। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये क्रांतिकारी गतिविधियों का स्टार्टिंग फेज था, स्टार्टिंग चरण था, इसी के दौरान इसी से जो है आपकी क्रांतिकारी जो गतिविधियां थी भारत में स्टार्ट हो गई थी। तो आपको बताना है कि जो मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड, यह एक बदनाम जज था, बहुत ही क्रूअल जज था, काफ़ी ज़्यादा बदनाम था उस समय यह जज अपने गलत फैसलों के लिए। तो इसी की हत्या का जो है प्रयास किया गया था 1908 में। तो आप याद देखिएगा किसने प्रयास किया था, तो खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी, ये दो हमारे क्रांतिकारी थे। खुदीराम बोस, खुदीराम बोस आपके एक हो गए और एक आपके हो गए प्रफुल्ल चाकी। दोनों के नाम आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्रफुल्ल चाकी, ये दो क्रांतिकारी थे हमारे उस समय। इन्होंने ही जो है 1908 में मुजफ्फरपुर, बिहार का जो मुजफ्फरपुर है वहाँ का जो बदनाम जज था किंग्सफोर्ड, उसकी हत्या का जो है असफल प्रयास इनके द्वारा किया गया था। इन्होंने बम तो फेंका था, इसके ऊपर गोली मतलब बम फेंका था, परंतु ये बच गया था, ठीक है, तो यह मरा नहीं था, परंतु इसके चलते जो है खुदीराम बोस को जो है फांसी की सजा, सजा हो जाती है। तो खुदीराम बोस जो है सबसे कम उम्र में फांसी की सजा पाने वाले क्रांतिकारी बने थे, तो आप इनके बारे में आप याद रखिएगा। इसके अलावा जो प्रफुल्ल चाकी थे, इन्होंने खुद को गोली मार ली थी। आप याद रखिएगा, प्रफुल्ल चाकी जो है खुद को गोली मारकर शहीद हो गए थे और इसके बाद खुदीराम बोस पकड़े गए थे और खुदीराम बोस को जो है सबसे कम उम्र में फांसी की सज़ा दे दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा, इसी, इसी के चलते। तो इसी के यह जो है आपका जो इवेंट है, यह प्रारंभिक यानी कि जो इनिशियल क्रांतिकारी गतिविधियाँ थी भारत में, यह प्रारंभिक एकदम फेज था। तो इसके बारे में आपको याद रखना, भारत में क्रांतिकारी गतिविधियों का यह एकदम प्रारंभिक फेज था। तो 1908 में जो है किंग्सफोर्ड की हत्या का असफल प्रयास किया गया था खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी के द्वारा। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत में चलित न्यायालय मोबाइल कोर्ट का मानस पुत्र किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत में सबसे सूखा स्थान कौन सा है? भारत में सबसे सूखा स्थान, तो आप याद देखिएगा इसको हम शीत मरुस्थल के नाम से भी जानते हैं। यह आपका लेह हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, लेह। और निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं, कौन कौन सी नदियाँ?
तो आप याद देखिएगा बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदी आपकी हो जाएंगी गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी हो गई, और इसके बाद महानदी, कृष्णा और कावेरी। ये आपकी ऑप्शन ए और बी वाली जो नदियां हैं ना, ये आपकी कहाँ पर गिरती हैं? तो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। तो आप इसे याद देखिएगा। तथा बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों की खास बात क्या है? ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। आप याद देखिएगा बंगाल की खाड़ी में जो नदियाँ गिरती हैं इनकी खास बात क्या है कि ये जो है डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो ये चीज़ आप याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन आपका ए और बी बिल्कुल सही हो, हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, दिन और रात कहाँ पर बराबर होते हैं, इक्वल होते हैं? तो आपके विषुवत रेखा पर दिन और रात बराबर होते हैं। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर है? तो द हेग, नीदरलैंड में आपको मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। लास्ट के दो प्रश्न आपके स्क्रीन पर हैं। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय आपसे पूछा जा रहा है कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रिया के वियना शहर में। कहाँ? तो ऑस्ट्रिया के वियना शहर में आपको मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय। आज का लास्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, ग्रेट बैरियर रीफ क्या है? तो यह जो ग्रेट बैरियर रीफ है यह संसार की, पूरे विश्व की सबसे बड़ी मूंगे की दीवार है। आप याद देखिएगा यह संसार की सबसे बड़ी मूंगे की दीवार कही जाती है। तो आप याद देखिएगा यह एक प्रकार की प्रवाल रचना है। क्या है? कोरल रीफ रचना है, प्रवाल रचना है ग्रेट बैरियर रीफ, जो आपको नॉर्थ ईस्ट या जो उत्तरी पूर्वी कोस्ट है, जो उत्तरी पूर्वी तट है ऑस्ट्रेलिया का, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ग्रेट बैरियर रीफ। तो ये चीज़ आप, आप क्या देखना, उत्तर, उत्तर पूर्वी तट पर ऑस्ट्रेलिया के आपको मिलेगी ग्रेट बैरियर रीफ, और यह संसार के यानी कि विश्व की सबसे बड़ी मूंगे की दीवार कही जाती है। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, यह एक प्रवाल रचना है। तो यहाँ पे 30 प्रश्नों को हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। आई होप यह प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे, आपकी SSC GD के परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होंगे। तो इसी उम्मीद के साथ आज के प्रैक्टिस सेट को यहीं पे समाप्त करते हैं। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.